कॉन्केव मिरर हमेशा अंदर धंसा हुआ होगा, ऐसे अंदर की तरफ कर्व्ड होगा, और जो कॉन्वेक्स मिरर है वो उभरा हुआ होगा, है ना, ऐसे देख के पता लगा लेना। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो आपको ध्यान रखनी है। ये जो कॉन्केव मिरर है ये जिस स्फेयर का एक पार्ट है उस स्फेयर का जो सेंटर होगा उसको हम बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। क्या बोलेंगे उसको? Centre of curvature. ये जो मिरर है इसका जो मिड पॉइंट है इसको हम बोलेंगे पोल, ठीक है। सी और पी के बीच का ये जो डिस्टेंस है ये इस स्फेयर की रेडियस है, तो इसको हम बोलेंगे रेडियस ऑफ कर्वेचर। फिर सी और पी इन दोनों को ज्वाइन करने वाली ये जो लाइन है इसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। और सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल इनके बीचों बीच एक पॉइंट होता है जिसको बोला जाता है फोकस। ये जो फोकस और पोल है इनके बीच की जो डिस्टेंस होती है उसको बोला जाता है फोकल लेंथ, स्मॉल एफ से इसको रिप्रेजेंट करेंगे। और ये जो फोकल लेंथ है ये इस रेडियस ऑफ कर्वेचर का क्या होगी, हाफ होगी, क्योंकि ये मिड पॉइंट है। Focal length is always half of the radius of curvature.